नमस्कार दोस्तों सागेत हैं सभीका एक्जाम प्रें यृ angry चैनल पर दोस्तों उपना के क्याँ सब्सक्राइब में नई भरती निकलने वाली है जो कि बहुत ज्यादा बड़ा यहां पर आप सभी के जो पद हैं यह रखे गए हैं कबसे आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे यह हम आप लोगों को आगे वीडियों में बताने वाले हैं तो जितने भी यहां पर All India के मेल और फुमेल महिला और पूरुज भारत के किसी भी राजे से आप हैं आप अगर दसवी पास है तो दोस्तों आप सभी के लिए हाँपर 84,000 पत दोस्तों आप इंतिजार कर रहे हैं SSC GT में आप सभी के लिए आप नाई भरती निकलने वाली है तो आप सभी के यहां पर बहुत ही बड़ी खुसकपरी दोस्तों लेकर आ चुके हैं कौन-कौन से लोग इसके लिए आप इदन कर पाएंगे सारी जानकारी हैं अपके लोगों को भरती के बारे में आगी वीडि दिखाना चाहेंगे जो कि यहां पर जारी किया गया है Ministry of Home Affairs के दोरा यानि के MHA के दोरा दूस्तों यहां पर अरजेंट रोब से जारी किया था हमने आप लोग सबसे पहले इसको दिखाया भी था जब यहां पर इन नोटिस जारी किया गया था आप सभी की भरती को कराने के संबंद में ठीक है और यहां पर आप देख सकते हैं यह जारी किया गया था दूस्तों यहां पर 17 फरवरी को जारी किया गया था जो कि यहां पर नई भरती कराने के लिए यहां पर ओर्डर से दिये गये थे कितने पदखाली पड़े हैं इस पूरी नोटिस के जरिए यहां पर उसकी जो है जानकारी मांगी गई थी अब दोस्तों आप पर इसके आवेदन ​कशे。 अब दोस्तों पर इसके आवेदन कप से शुरू हो सकते हैं, इसके संबदे में आप सभी के लिए 84,000 पदो पर दोस्तों हम पर कॉंस्टेबल की भरती जो है रहने वाली है कब से इसके आवेदन सुरू होंगे हम आप लोग को आगे वीडियो में बताने वाले है और कौन-कौन से लोग इस भरती के लिए आवेदन कर सकते हैं ये भी हम आप लोग को आगे बताने वाले हैं काउंट किया जाएगा अब दोस्तों यहां पर अगर आपकी ओवरेज हो जा रहे हैं तो आप लोग के यहां पर एज में छूट भी मिलने वाली है SCST को 5 साल की और OBC कंडिडेट को यहां पर 3 साल की छूट भी मिलती है कौन कौन से दोस्तों यहां पर योगिता रखी गई हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं SCGD कोंस्टेबल के लिए केवल और केवल यहां पर दसुई पास मांगा गया है तो आप भारत की किसी भी राज़ से हैं महिला और पूरस दोनों के लिए दोस्ते हैं आप यह बंपर भरती हैं निकलने वाली हैं जो की 84,000 पत कम नहीं होती हैं इसमें दोस्तों आप से बिता दें सबसे पहले क्या करवाया जाता है तो आप यहां पर देख सकते हैं CBT करवाया जाता है फिर PET PMT होता है मेडिकल होता है और लाश्ट दोने आपका है आपका है डॉकमेंट वेरिफिकेशन के बाद में आपका सीधे सीधे यहां पर जो है ट्रेनिंग पर भेज दिया जाता है अब दोस्ते हैं आप बात कर लेते हैं 80-85 और इसके अलावा दोस्ते हैं पर हम बात करते हैं आपका जो मेंट टॉपिक है कब से इसके आवेदन जो है वो शुरू होंगे तो देखिए अभी आप सो लोग मालूम है जैसे कि मैंने आपको बताया है कि प्रजेंट टाइम में पूरे इंडिया में नहीं पूरे विश्व में अभी बहुत ही बड़ी यहां पर दोस्तों विपदा आन पड़ी है जो कि यहां पर पैंडेमिक यानि कि महामारी अभी चल रही है तो ऐसे में दोस्तों आप सभी कि जो आवेदन है यह जुलाई में सुरू होने वाले थे SSC GD के लेकिन अभी यहां पर दोस्तों यह जुलाई में नहीं सुरू हो सकते हैं जैसे कि आप सभी लोग मालूम है कि यहां पर पूरा भारत बंद है तो ऐसे में दोस्तों आप सभी के आँपर आवेधन जो है, मेड़ सप्टमबर तक जा सकते हैं। या फिर आप यहाँ पर एक idea लेकर चल सकते हो कि एक सितमबर से आप सभी लोग लिए आपर आवेधन जो है, शूरू होने वाले हैं। और दोस्तों यहां पर आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुसकपरी है, क्योंकि भरती तो 110% होगी, 100% होगी और 2020 में ही आप सभी कि यहां पर भरती है, यह होने वाली है, तो दसवी पास सभी भाई भाईनों के लिए बहुत ही बड़ी दोस्तों यहां पर भरती रहने वा पुराजीं!